साथियों, देश ने करोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैरिय से लड़ाई लड़ी हैं। इसका स्रे आप सभी को, सभी देश वास्यों को ही जाता है। अनुशाचन और धैरिय के साथ करोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं। मुझे विश्वात हैं, जन भागीदारी की ताकत से हम करोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे। आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग, कई सामाजिक समस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाने में दिन राज जुटे हैं। दवाई पहुचाना हो, खाने या रहने की व्यवस्ता करनी हो, लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं। मैं इन सभी के सेवाभाव को आदर पुर्वक नमन करता हूँ और देशवाश्यों से अपील करता हूँ कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देशवाशी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुचाएं। समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे। मेरा युवा साथ्यों से अनुरोध है को अपनी सोसाइटी में, महले में, एपार्टमेंट्स में छोटी-छोटी कमीटियां बनाकर कोवीड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें। हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेंड्मेंट जोन लगाने की जरूर पड़ेगी, न कर्वियू लगाने की जरूर पड़ेगी और लॉकडाउन का तो सवाल ही नहीं उड़ता है। आवस्क्ता ही नहीं पड़ेगी। स्वच्छता अभियान के समय देश में जागरुकता फ्यलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की दी, छोटे-छोटे बालक, पाँचवी, साथवी, आँचवी, दसवी में पढ़ने वाले, उन्होंने घर के लोगों को समझाया था, मनाया था, उन्होंने बड़ों को भी स्वच्छता का संदेश दिया था, आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तौर पर कहना चाहता हूँ, मेरे बाल मित्र, गर में ऐसा माहुल बनाईए, कि बीना काम, बीना काराण, घर के लोग घर से बाहर न निकले, आपकी जीत बहुत बड़ा प्रणा मिला सकती है, प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है, कि ऐसे संकट की घड़ी में, वो लोगों को सतर्क और जाग्रुक करने के लिए, जो प्रयास कर रहे हैं, उसे और बढ़ाएं, इसके साथ ही, इसके लिए भी काम करें, कि डर का माहोर कम हो सके, लोग अफ़ा और ब्रह्म में न आएं, साथियों, आज की स्थिती में, हमें देश को लोग डाउन से बचाना है, मैं राज्यों से भी अनुरोद करूँगा, कि वो लोग डाउन को अंतिम विकल्प के रुप में ही इस्तेमाल करें, कि लोग डाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी है, और माइक्रो कंटेंडमेंट जोन पर ही ध्यान के इंद्रित करना है, हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे, और देश वास्यों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे.